soybean की फसल पर स्प्रे शेड्यूल पूरा सेपरेट वीडियो है कि हमारी soybean की फसल पर कौन-कौन सी घातक बीमारियां, समस्याएं आती हैं, उनको कंट्रोल करने के लिए यदि दोस्तों हम सही समय पर स्प्रे तो आपको करना है और जो भी साल्ट आप स्प्रे कर रहे हैं उसकी यदि रिजल्ट नहीं मिलेंगे तो फिर आप और महंगे या फिर दूसरे साल्ट का कोई दूसरी दवाइयों का स्प्रे करेंगे तो लागत तो आपको प्रॉपर लग गई और रिजल्ट कब मिला, जब आपकी पत्तियों में छेद हो गया या फिर कह सकते हैं कि जो कीटों का प्रकोप है वो बहुत ज़्यादा हो गया, रिंग कटर का प्रकोप हो गया। तो सभी प्रकार की समस्याओं को, चाहे फंगस हो, डिजीज़ हो, बीमारी हो या फिर जो भी हैवी से हैवी इल्लियों का प्रकोप हो, पत्तों को नुकसान पहुंचाने वाले सकिंग पेस्ट का प्रकोप हो या फिर कोई भी समस्या हो, तो इनको कंट्रोल करना ज़रूरी है दोस्तों, वो भी समय रहते। तो कृपया आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें या ना करें, वीडियो को पूरा ज़रूर देखें ताकि आपको जो प्रॉफिट है ना वो हो सके और अन्य किसानों को भी प्रॉफिट हो सके। तो इस वीडियो को एक बार शेयर ज़रूर कर देना आपको यदि इन्फॉर्मेटिव वीडियो लगे तो। आइए दोस्तों बात करते हैं soybean की फसल पर कौन-कौन सी समस्याएं आती हैं। खासकर कीट प्रबंधन की बात करें तो रिंग कटर, जिसे हम हिंदी पर गर्डल बीटल कहते हैं, कुछ इस प्रकार इसका इन्फेक्टेड प्लांट आप देख सकते हैं, इस प्रकार रिंग बनाता है पत्तियों को और तने को काटता है। इसके अलावा नंबर दो वाइट फ्लाई, सफ़ेद मक्खी। यह जो वाइट फ्लाई है ना दोस्तों, यह आसानी से कंट्रोल होती नहीं, यदि इसका प्रकोप बढ़ जाए तो फिर कंट्रोल होने वाली नहीं है। तो इसको कैसे आप अच्छे तरीके से बेस्ट साल्ट जो कि सस्ते में अच्छा हो। इसके अलावा एफिड्स, जैसिड्स, थ्रिप्स, कभी-कभी थ्रिप्स का प्रकोप भी हो जाता है इन केस, माइट्स का प्रकोप, सेमी लूपर्स इल्ली और कई प्रकार की इल्ली, थोड़ा सा आप इनको देख सकते हैं, ये तीन चार प्रकार की इल्ली हैं, इनका प्रकोप होता है। तंबाकू इल्ली, स्टेम फ्लाई, ये है बड़ी समस्या। जी हाँ, तना मक्खी, जूम करें, ये है तना मक्खी और इसका जो प्रकोप है इसको भी थोड़ा जूम करें, ये है तना मक्खी का प्रकोप। तो इसको कंट्रोल करने के लिए आपको एफ आई आर यानी फंगिसाइड, इंसेक्टिसाइड और राइजोबियम कल्चर से बीजों को उपचार करना पड़ेगा, तब जाके आपको स्टेम फ्लाई के प्रति जो भी दवाई स्प्रे करेंगे अच्छा रिजल्ट मिलेगा और काफ़ी रेजिस्टेंस पावर भी आ जाएगी। बेस्ट वेराइटी का चुनाव करें। इसके अलावा मोज़ेक वायरस, कौन नहीं जानता दोस्तों, मूंग की खेती, उड़द की खेती, soybean के किसान जो भी हैं, कौन नहीं जानता मोज़ेक वायरस। तो इसका भी उपाय बताने वाले हैं। Rust, powdery mildew, leaf spot, bollworm, downy mildew और फली छेदक। जब साठ दिन के आसपास की फसल हो जाती है तो उस समय दोस्तों प्रकोप होता है फली छेदक का, फ्रूट बोरर का। इसका प्रकोप होने से दानों को खा जाती है, दानों को, फलियों को खोखला कर देती है, पैदावार को घटा देती है।
और दाने खोखला करके दाने काले हो जाती हैं और काफ़ी पैदावार घट जाती है। तो इनको कंट्रोल करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब दोस्तों आती ना मोज़ेक वायरस की, तो मोज़ेक वायरस की कोई स्पेशल दवाई नहीं है। इसको तो आप इस प्रकार कंट्रोल कर सकते हैं कि सबसे पहले तो आपको रेजिस्टेंस वेराइटी को ही लगाना है जिन्हें मोज़ेक वायरस ना आता हो। नंबर दो, यदि मोज़ेक वायरस का प्रकोप आपके एरिया में होता है तो पहले तो एकदम से पूरे खेत में नहीं फैलता ही, पहले एक पत्ते पर, एक दो पौधों पर, फिर चार पौधों पर ऐसा फैलता है और थोड़ा सा टाइम लेता है, लेकिन फैल बहुत जल्दी जाता है। तो जो पीला मोज़ेक वायरस को फैलाने का काम करता है सफ़ेद मक्खी यानी वाइट फ्लाई, थ्रिप्स, माइट्स, जो भी सकिंग पेस्ट है यह फैलाने का काम करती हैं। तो इनको कंट्रोल करना भी बहुत ज़्यादा दोस्तों ज़रूरी है। तो इनको कंट्रोल करने के लिए, मोज़ेक वायरस को कंट्रोल करने के लिए सफ़ेद मक्खी रस चूसक के जो स्प्रे शेड्यूल हैं वो आपको चलाने पड़ेंगे। एक एक हफ्ते पर, दस दस दिन पर स्प्रे चलाना पड़ेगा। यदि दोस्तों रिजल्ट आपको अच्छा ना मिले तो फिर तो ये तो वही बात हो गई। तो इसके लिए आपको एक काम करना पड़ेगा कि अच्छा कवरेज मिले तो सिलिकॉन चिप को मिलाकर ही स्प्रे करना। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत हो गया लेक्चर, अब बात करते हैं पते की। यह ना केवल दोस्तों जो कॉम्बिनेशन है वो कीटों को कंट्रोल करेगा, बल्कि रस चूसक कीट हैं, चबाने वाले कीट हैं, फल फूल की संख्या बढ़ाएगा, इसके अलावा फंगस को भी कंट्रोल करेगा और बहुत सारे फ़ायदे हैं, यानी जो भी बीमारी उनको कंट्रोल करेगा और फल फूल की संख्या में वृद्धि करेगा। तो जो पहला स्प्रे है दोस्तों, ध्यान से सुनिए और समझिए, पहला स्प्रे और यही दवाई ही क्यों, यही साल्ट ही क्यों, आइए समझते हैं। 1st Spray 14 से 16 दिन के आसपास की जब हमारी फसल होती है, हल्की हल्की हरी इल्लियों का प्रकोप होता है। तो प्रकोप भी है इल्लियों का, कुछ रस चूसक कीटों का, रिंग कटर का जो प्रारंभिक प्रकोप है वो भी थोड़ी थोड़ी शुरू हो जाता है और हल्के फुल्के फंगस का प्रकोप भी पत्तों पर, जैसे लीफ स्पॉट है या फिर पापड़ी है या फिर कई प्रकार की फंगस का प्रकोप होता है। तो इस सभी को कंट्रोल करने के लिए हम रोग और कीटनाशक ले रहे हैं। अब इसमें डाईमेथोएट थर्टी परसेंट ई सी है, इसका जो डोज है वो है 25 से 30 एम एल। डोज को घटाना बढ़ाना बिल्कुल भी नहीं है, वरना आप जानें। इसके साथ आप लें एम पैंतालीस मैंकोजेब पचहत्तर परसेंट डब्ल्यू पी फंगिसाइड, सस्ती है और काम अच्छा करेगी। एम पैंतालीस फंगिसाइड 30 ग्राम लेना है। डाउ एग्रो साइंस की सिस्थेन जो आती है ना, माइक्लोबुट्रानिल दस परसेंट डब्ल्यू पी दस ग्राम लेना है। इन तीनों को जब आप स्प्रे करेंगे तो सिलिकॉन चिप को मिलाकर स्प्रे कर देना। यदि आपके खेत में इल्ली दिख जाए स्प्रे करने के बाद तो दोस्तों आप कमेंट करने चले आना, बस दो घंटे तक बरसात नहीं होनी चाहिए। अब देखिए स्प्रे करने का भी अलग-अलग तरीका होता है। आपने पर्याप्त पानी की मात्रा नहीं ली और फिर आपने इल्लियों का प्रकोप इतना हैवी हो गया, फिर आप सस्ती दवाई का स्प्रे करेंगे तो फिर ऐसा तो उल्टा हो जाएगा। तो सही समय पर सही दवाई और साफ पानी और शाम टाइम स्प्रे करेंगे तो रिजल्ट अच्छा मिलेगा। सेकंड जो स्प्रे है, 25 से 26 दिन की फसल होती है दोस्तों, तो इस समय फंगस का प्रकोप और एक चाल बढ़वार के लिए हम एनपीके का प्रयोग करेंगे और एक थोड़ा अच्छी सी कीटनाशक, इतनी अच्छी कि ज़्यादा ही महंगी ना हो और रिजल्ट में अच्छे अच्छों को पीछे पछाड़ दे। तो जो 2nd Spray पर हम सिंजेंटा कंपनी की ब्लू कॉपर ले रहे हैं, इसमें कॉपर ऑक्सीक्लोराइड है 40 ग्राम, एन पी के उन्नीस उन्नीस उन्नीस। अब एन पी के उन्नीस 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 से इसको 100 ग्राम ले रहे हैं। यह न केवल चाल बढ़वार और फुटाव में हेल्प करेगी बल्कि टॉनिक की भांति भी काम करती है। और इसके साथ हम ले रहे हैं इमीडा 40 और फिप्रोनिल 40 जो 80% डब्ल्यू जी कीटनाशक आती, 5 से 7 ग्राम 15 लीटर पानी घोल करके स्प्रे करना है। अब 2nd Spray में जो 25-26 दिन की फसल होती है उस समय यदि स्प्रे कर देंगे तो आपको पावरफुल रिजल्ट मिलेंगे। एक बात और, सोयाबीन की फसल पर टॉनिक स्प्रे करने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं होती है और बिल्कुल भी टॉनिक में पैसा खर्च ना करें। बाकी यदि बढ़वार अच्छी ना हो रही हो तो स्प्रे आप कर सकते हैं और स्प्रे कर भी रहे हैं तो सस्ते में अच्छी ढूंढ लेना। तो वे कौन सी हैं उनके बारे में हम बात करते हैं। 3rd Spray के बारे में बात करते हैं। तो हमारी सोयाबीन की फसल 35 से 40 दिन के आसपास की होती है। यही वो समय है जब कीटों का प्रकोप दिन ब दिन बढ़ता जाता है, क्योंकि ऊपर से बरसात हो रही है और नीचे से फिर रिजल्ट अच्छा ना मिल पाए और फिर कई चीज़ें, कई फैक्टर रहते हैं। तो फिर इस समय हमारी सोयाबीन की फसल में फल फूल आ रहे होते हैं और सही दवाई का स्प्रे यदि हम नहीं करेंगे तो फल फूल ड्रॉपनेस की समस्या और फूल से फल बनने में जो क्रेट्स होती समस्या वो काफ़ी बढ़ जाएगी। तो 3rd Spray में एसीटाइम ट्वेंटी परसेंट एस पी सफ़ेद मक्खी की दवाई ले रहे हैं 10 ग्राम। सिजेंटा कंपनी की सिम्बोडेस इंसेक्टिसाइड आती है, यदि इल्लियों का कीटों का प्रकोप कम है तो 12 एम, प्रकोप ज़्यादा है कीटों का तो फिर 24 एम एल स्प्रे करना पड़ेगा। और यदि आपको लग रहा है कि 50 दिन की फसल हमारी 40 दिन की फसल है और चाल बढ़वार बहुत कमज़ोर है, पीलापन है, तो फिर बायोबीटा जो आती है ना सीवीड, बायोबीटा सीवीड 30 एम एल को ऐड कर लेना। और इसके साथ रोको फंगिसाइड जो कि फूल की स्थिति में भी, फूल अवस्था में भी फल फूल ड्रॉप नहीं होंगे, तो इस कॉम्बिनेशन को स्प्रे करने से फल फूल ड्रॉप होने वाले नहीं हैं। रोको को आप ले रहे हैं तो 40 ग्राम 15 लीटर पानी में घोल करके स्प्रे कर सकते हैं। फोर्थ जो स्प्रे है यानी अंठावन साठ दिन के आसपास की फसल हो तो 4th Spray आपको चला देना चाहिए। और जो भी आप दोस्तों स्प्रे शेड्यूल चला रहे हैं वो फसल को देख सुनकर ही स्प्रे चलाना, क्योंकि कीटों का प्रकोप बिल्कुल भी नहीं है, एकदम स्वस्थ फसल है तो फिर गैप को बढ़ा भी सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। फोर्थ जो स्प्रे है 50 से 60 दिन के मध्य की फसल हो तो आयशा एग्रो की सीएप्टॉन टेन एल टॉनिक पच्चीस एम एल लेना है। यह हमारे मौसम का जो तनाव रहता है ना, कभी-कभी बरसात जब लगातार नहीं होती है तो पौधे में तनाव में चला जाता है, ऐसा लगता है कि अब ये फसल ख़त्म होने वाली है, तो मरी फसल को भी जीवित करने की यह क्षमता रखती है। रिकवर नहीं, आप ऐसा नहीं कहेंगे कि स्प्रे कर दो एकदम निश्चिंत हो जाओ, रिजल्ट अच्छा दे सकती है जी बोल रहे हैं।
डाउ एग्रो साइंस की सिस्टन फंगिसाइड 10 ग्राम और एमामेक्टिन बेंजोइट आपको लेना है 10 ग्राम। 15 लीटर पानी में घोल करके स्प्रे कर देना और अच्छा कवरेज मिले तो सिलिकॉन चिप को मिलाकर ही स्प्रे करना। पांचवा और जो लास्ट स्प्रे है, 70 से 75 दिन के मध्य की जब हमारी सोयाबीन की फसल हो जाए तो इस समय जो भी एनर्जी पौधा जनरेट कर रहा है वो बढ़वार में ना लग के फलियों में लगे, तो इसके लिए प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर स्प्रे बहुत ज़रूरी है करना। तो प्लानोफिक्स सस्ते में अच्छा है, चार एम एल, एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस पर जीरो जीरो पचास दोनों में से कोई एक जीरो जीरो पचास ज़्यादा अच्छा काम करेगा। 100 ग्राम ले लीजिए। चिलेटेड कैल्शियम जो कि दानों की एक्चुअली में साइज़ और चमक को बढ़ाता है, टिकाऊपन, स्टोरेज को बढ़ाता है कैल्शियम। तो कैल्शियम, चिलेटेड कैल्शियम को दोस्तों आपको लेना है मात्र 30 ग्राम। अदामा इंडिया कंपनी की फैलेथोरा इंसेक्टिसाइड 30 एम एल और स्वाधीन फंगिसाइड 40 ग्राम। स्वाधीन में टेबू प्लस सल्फर का कॉम्बिनेशन है जो पाउडरी मिल्ड्यू को कंट्रोल करेगी, फंगस को काफ़ी अच्छे तरीके से पकड़ करेगी और सल्फर है तो सल्फर का काफ़ी हमारी सोयाबीन की फसल पर फ़ायदा होता है। तो इनको सभी को मिक्स करके स्प्रे करेंगे दोस्तों आपको तो सोयाबीन की फसल पर बहुत अच्छा रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा। जो भी शेड्यूल आप चला रहे हैं वो हमने पूरा 15 लीटर की दर से बताया। अब एक एकड़ में जितने पंप लग रहे हैं उस हिसाब से आप डोज को मतलब अपने हिसाब से मैनेज कर सकती हैं। और एक चीज़, यदि यही जो डोज है दोस्तों जो हमने 15 लीटर की दर से बताया है, एक एकड़ का जो रेशो निकालने के लिए, एक एकड़ का जो परसेंटेज निकालने के लिए कि एक एकड़ में कितनी दवाई जाएगी, तो जो भी हमने 15 लीटर की दर से जो भी हमने डोज बताया है कोई भी दवाई का, उसका आप 10 से गुणा कर देंगे। यानी मान लीजिए हमने 15 लीटर में कोई दवाई का डोज बताया है 40 ग्राम, तो वह एक एकड़ में 400 ग्राम जाने वाली। तो इस हिसाब से आप एकड़ के हिसाब से भी स्प्रे कर सकते हैं। लेकिन 15 लीटर की दर से इसलिए बताया कि जितनी फसल छोटी है उस हिसाब से दवाई का स्प्रे आप करिए और पर्याप्त मात्रा पर ठंडा पानी, साफ पानी लीजिए। और इस प्रकार यदि आप स्प्रे शेड्यूल चलाएंगे प्रॉपर पत्तों पर, यानी भीग जाए पत्तों पर चारों तरफ से अच्छे तरीके से कवरेज हो जाए, तो रिजल्ट भी आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा। जो भी स्प्रे शेड्यूल चला रहे हैं दोस्तों, कम से कम डेढ़ घंटे तक यदि बरसात नहीं होगी तो फिर जो आपको रिजल्ट हैं वो बहुत अच्छे मिलेंगे देखने के लिए। तो इस प्रकार आप girdle beetle, ring cutter, stem fly, semi loopers और तमाम प्रकार की जो भी इल्ली चबाने वाले, चूसने वाले कीट हैं वो कंट्रोल हो जाएंगे। तो यह दोस्तों कोई प्रमोशन वीडियो नहीं थी, यह केवल एजुकेशन वीडियो थी। किसी भी कंपनी का प्रचार प्रसार करना हमारा उद्देश्य बिल्कुल भी नहीं है। जो भी टेक्निकल आपको लगे वो आप किसी भी कंपनी के खरीद सकते हैं। यदि आपको यह वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।